उत्तर परदेश सरकार की महात्वा कांशी कारिक्रम संचारी रोग नियंतर और दस्तक अभियान का गोरपूर विश्वे दैले के दीच्छा भवन परीसर में एक जुलाई से जनी सो मार को विधवत उदगाटर नगर विधायक डटर रादा मोहंदास अगरवाल विधायक सहजनवा शीतर पंडे तथा जिलादिकारी की विजन पंडें दवारा किया गया इस उसर पर अधितियों दोरा एक सो आठ नमर की सोला एंबुलेंस तता फागिंग टीम के साथ मुबाइल स्वास्त मैं कोहरी जन्टी दिखा कर रवाना किया गया इस उसर पर नगरवदय कडटर डटराममग अ सरीवाल नमे ने दाया कि संचारी रोग नियंतर अवयान 11 जुलाई से 31 जुलाई तक तता दस तक अवयान 11 जुलाई से 15 जुलाई तक संचालित होगा उन्होंने कहा कि आशा स्वास्त सेवा की रीड होती है और दस्तक अवियान के दौरान आशा एक हजार की आबादी पर दस्तक देगी तथा घर वालों को सुचता एमम बुखार आने पर क्या करें क्या ना करें सम्मंदी जानकारी होगी उन्होंने का कि पर्देश सकार स्वास्त सेवाओ की बहतरी हितु निरंतर प्रयास्रत है तता स्वास्त केंडरों पर प्रयाप्त संसाधन चिकसों में मंदमाओ आदी की खुलफ़ता सुनिचित करा रही है ताकि इलाज के अभाव में किसी भी मरीज की मिरुत्य ना होने पाए साथ ही इस मौके पर जिलादिकरी के विजन पाड़ने ने बदाए कि संचारी रोग नियंतर और अभियान की सफलता है तो अंतर विभाग ये समन में अस्तापित कर कारिय किया जा रहा है जिसमें 15 विभा कि साथ मोहंदास अग्रवाल इवां जिलादिकारी के विजन पाड़ने कहा विजन पाड़ने का है अब कर दो इस सब्सक्राइब कर देख लेदी अक्ला बेचाव जी पिछाएगा लुटको जानने सबसाइब अधिस में गया तुमेड़ को जानते रिषाएंगे में इसका सेटी को सेटे जिए रेचम इसका भी हल है वोचुमाए यहाथ फैने आए पर एक होवागहलेजिकल च्रोपीश कांगेदे, यहाथ कहत था उंक यह अपना झाल, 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 झाल कि सरकार बनी है कि हम लोगों ने प्रयास किया है कि जो बीमारी हमारी पुर्वांचल के लिए कोड़ बन गई थी उसका समूल नास करने की और इसलिए बिभिन अस्तरों पे काम हुए हैं मेटकल कालेजियों को सुधारा गया है जिला अस्पतालों में आईसी बनाई गए हैं जग जग एनाईसी और पीकू बनाई गए हैं और यह बैवस्था की गई है कि जहां भी नागरिक जिसगी भी गाउं में रहते हैं जिस जा सकते हैं उन्हें अस्पताल ना आना पड़े बलकि अस्पताल उनके नजदीक पहुचे और उसका अमनों को फाइदा मिला है वो बिमारी जो हर साल 3000, 4000, 5000 मरीज आते थे और 500, 600 की मौत होती थी अभी जनवरी से लेकर अभी तक कुल 90 मरीज आएं हैं सिर्फ 90 मरीज और मौत बमुस्किल 7 य 8 की हुई है तो संख्या भी घटी है और मौत की दरे भी घटी है इसलिए कि हम लोग हमेशा कहते थे कि इनके फ्लाइटी से अगर आज उसी करम में दस्तक अभियान का ये इस साल का पहला चरण है दूसरा चरण है और हम आभारी हैं टाटा प्रसासन के भी स्वाभाई कुरूप से गोरगपूर के जिलादिकारी सीमों के तो हैं ही इन लोगोंने विशेज स्योगदान करके टाटा को इस बात के लिए प्र आखे जाएं इसके लिए हमें विली गुप्ट एंबुलेंसेज दी हैं जिसमें मरीज को रखने की देखने की आकसीजन की जाच की पैरा मेडिकल की और क्वालिफैट दाक्टर्स की सबकी वेवस्था है ये एक बड़ा योगदान है उनका इसी प्रकार से उत्तर जैसा वर्स्था को पहुचाने में सफल होंगे मैं सबके योगदान के लिए मानी मुख्मंत्री जी जो कि स्वास्थ को लेकर हमेशा जागुरुक रहते हैं गोरगपूर के नागरिकों की और से उन्हें आभार प्रकट करता हूं और विश्वार दलाता हूं कि इस पारी सा लेकिन फिर भी हम लोग प्रयास कर रहा है कि जिले जिले में जहां जहां ऐसा समूह रहता है कि मच्छड की सम्हावना अधिक हो और नागरिक समूहों के बीच में ये फागिंग मसीने पढ़ें मैंने पूछा भी है कि दवा कौन सी है तो अब वो जो रूटीन दवाएं ज लोग बिशे सुरूप से दस्तक अभ्यान के थूप पैदा कर रहे हैं नागरिकों की सोच में जो परिवर्तन कर रहे हैं वो भी एक प्रभाविय सर लाने वाला है ये एक चिंता कभी से हम लोग के लिए है क्योंकि जेई का ठीका करन हुआ है और प्रभावी ठीका करन जालें और कवरेज भी है उसका यह कहीं ना कहीं जो जेई का जो वाइरस है चुकि मैं स्वयम चिकिसक हूं इनके अंदर म्यूटेशन की छंता बहुत अधिक होती है यह अपना स्वरूप बदलते हैं अपनी जिन्तिक आइडेंटिटी बदलते हैं और जब यह देखते हैं कि विपृत परिस्थितियां आ रही तो यह एक नए सोरूप में सामने आ जाते हैं उस पर अध्यान सोथ चल रहा है और यदि ऐसा कोई उसमें बैट्रिया वाइरस निकलता है जो इन वैक्सिन से प्रभावित नहीं होता है तो हम लोग वैक्सिन को उस दिसा में भी ले जा कि गोरकपूर बस्ति मंडल में बहुत प्रभाव रहा इसका दो तीन साल पहले हजारों हजारों बच्छें 18 साल की नीचे बच्छें मरते थे पिछले साल हम लोग इसी बीमारी को उपर अच्छा से खाबू पापाएं उसी के वज़े पिछले साल भी हम लोग का जो मृत्य का रेट है बिल्कुल गट गया था इस बार ना के बराबर चल रहा है अब तक का केवल सिंगल डिजित में चार पांच मरीज कही जो दिक्कत हुई थी और बाकी लोग टिक्ता करके हम लोग गर बेज़ दिये सेम स्ट्राटजी के साब से शाशन में हम लोग को 16 आंबलन्स अज मिला है उसके अलावा पांच मोबैल अइंबलन्स डिवाइज मिला है कि हर गाहों जा करके हम लोग अभियान के तोर से क्याम करा करके इसी बीमारी के बारे में बताएंगे एक ही संदेश लेके जाते हैं जो भी मरीज है इस बार अटारा के नीचे जो बच्चे हैं किस आस्पतल ले आएं 24 गंटे गंदर उसके बाद हम लोग तिक टाक करा करके उनके घर बेज देंगे उमीद है यह इसी साल हम लोग अभियान चला करके यह बीमारी इसी मिट्टी से हटाएंगे